तो गाइज मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइज हम लोग अपनी बातों को सबसे पहले Trish Stratus से। तो भाई एक ब्रेकिंग न्यूज़ है Trish Stratus को लेके, Money In The Bank को होस्ट करने वाली हैं Trish Stratus. सुबह मैंने आपको बताया कि इन्होंने एक टीज पोस्ट करा है, उसके बाद मैंने आपको ये भी बताया कि ये प्री शो के लिए कंफर्म है, जहाँ पे ये प्री शो हॉस्पिटैलिटी का पार्ट होने वाली हैं, फैंस से मिलेंगी, ऑटोग्राफ वगैरह साइन करेंगी, ये सब करेंगे। एंड अभी भाई रात होते होते डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि Trish Stratus करने वाली है host Money In The Bank 2024 को। एक्चुअली हुआ क्या कि Trish Stratus खुद ही एक वीडियो पोस्ट करती हैं एंड वहाँ पे वो कंफर्म करती हैं कि वो Money In The Bank host करेंगे। आप लोग देख सकते होगे Trish Stratus will be the official host for Money In The Bank 2024 tomorrow night. तो एक बहुत अच्छी चीज़ है भाई, वहीं से है Trish Stratus, तो भाई इसके चांसेस पहले से ही थे एंड ये चीज़ बहुत सेंस भी बनाती है। अब क्या इनका रोल सिर्फ भाई होस्ट करने का ही होगा या फिर हमेशा की तरह एज यूजुअल डब्ल्यू डब्ल्यू के मामले में आप देखोगे तो होस्ट करना तो सिर्फ एक बहाना होता है, एक्चुअली में डब्ल्यू डब्ल्यू को कुछ और ही कराना होता है। तो क्या ऐसा हो सकता है कि Trish Stratus होस्ट करने के बहाने से आ रही है एंड क्या इनकी कोई इन्वॉल्वमेंट हो सकती है women's Money In the Bank ladder match के अंदर, because ये इकलौता वुमेन्स मैच है Money In the Bank के कार्ड में। क्या लगता है आपको, क्या नहीं, कमेंट करके बताना। अभी के हिसाब से ये ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है। आप काफी सारे लोग इससे काफी खुश है कि हाँ भाई चलो इन्होंने कुछ इंटरेस्टिंग करा। एंड अगर आप ऑन पेपर देखोगे तो Money In the Bank अच्छा लग रहा है। अब अगर ये एग्जीक्यूट अच्छे तरीके से कर देंगे तो बहुत अच्छा इवेंट होगा। मैं पर्सनली काफी एक्साइटेड हूँ भाई, because men's Money In the Bank ladder match unpredictable है। वुमेन्स वाले के लिए उतनी हाइप हमेशा की तरह नहीं है मेरी, लेकिन अभी because Trish Stratus है तो क्या पता भाई कुछ हो सकता है। बाकी सेमी एंड ब्रॉन ब्रेकर का मैच भी कमाल का होगा, बेट करके दे रहा हूँ, वहां पे न्यू चैंपियन बन सकते हैं। ब्लड लाइन के मैच में भाई हमेशा की तरह फिर से मजा आने वाला है। एंड बाकी अपना मेन इवेंट तो भाई ट्विस्ट एंड टर्न से भरा होगा ही होगा, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में एंड में। अभी के हिसाब से एक अच्छा कार्ड है Money In the Bank का एंड अभी Trish Stratus इस कार्ड के अंदर ऐड हो चुके हैं इसके अंदर और सितारे लगाने के लिए। क्या आपको लगता है ये सही डिसीजन है एंड क्या आपको लगता है कि Trish Stratus इन्वॉल्व होंगी women's Money In the Bank ladder match में, क्या वो जोई स्टार्क पे अटैक कर सकती हैं? कमेंट करके बताना। फिलहाल के हिसाब से Money In the Bank को लेकर ये है एक मैसिव ब्रेकिंग न्यूज। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली अपडेट के बारे में जो कि Wade Barrett को लेके। बैड न्यूज़ बैरेट भी आप लोग कह सकते हो, मैं तो भाई इनको ज़्यादा बैड न्यूज़ बैरेट ही बोलना पसंद करता हूँ because इनका ये वाला गिमिक मेरे दिमाग में अभी तक छपा हुआ है। अब Wade Barrett कमेंट करते हैं भाई रिसेंटली मेट्रो पे इंटरव्यू में कि क्या वो रेसलिंग करने वापस आएंगे। हालांकि ये इससे पहले भी कई बार कॉमेंट कर चुके हैं। अभी क्या करते हैं मैं आपको बता दूं, अपने इन रिंग रिटर्न के ऊपर बात करते हैं। आप देख सकते हो while speaking with Metro, Wade Barrett addressed the possibility of competing in another match. Barrett noted that he is fit and healthy and is willing to compete in a match as long as it makes sense. तो कहते हैं कि भाई मैं फिट हूँ एंड हेल्दी हूँ, यानी कम्पीट करने के लिए जो रिक्वायरमेंट्स है वो इनकी भाई फुल्ली चेक्ड है। अभी के हिसाब से कम्पीट करने को भी ये तैयार है, लेकिन कहते हैं कि हाँ जब मुझे कोई पिच करेगा कि यहाँ पे इस फ्यूड के अंदर आपको जाना है, इस मैच में आपको कम्पीट करना है, तो मैं उसको एनालाइज करूंगा, देखूंगा कि क्या ये चीज़ सेंस भी बनाती है या फिर नहीं। एंड अगर मुझे ये चीज़ सेंस बनाएगी, अगर मुझे वो फ्यूड पसंद आ जाए, सेंस बनाएगी, तो then for sure भाई मैं कम्पीट करने के लिए वापस आ जाऊंगा। अब मुझे लगता है कि अभी भी Wade Barrett आराम से पाँच छः साल कम्पीट कर सकते हैं भाई, कमेंट्री टेबल पे बैठे हुए हैं, लेकिन I think कि वो स्टिल कम्पीट करने लायक हैं। एंड अभी तो ये कंफर्म भी करते हैं कि वो हेल्दी हैं, बिल्कुल फिट एंड फाइन है। तो बस अब डिपेंड करता है कि उनको कब एक पिच मिलेगी भाई डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से कि आप इस फ्यूड में आओ, इस मैच में आओ।
एंड इसमें वो खुद से अगर अपनी हामी भर देते हैं तो पक्का वो मैच उनका होगा एंड इनकी वापसी हो जाएगी रिंग में। बाकी अगर आपको याद हो कि क्लैश एट the castle में जब सीएम पंक ने कॉस्ट करा था मैकेंटायर को, उसके बाद जो Wade Barrett गुस्सा हुए थे, ऐसा लग रहा था कि भाई आगे जाके कहीं यही ना भिड़ जाए सीएम पंक से। कह रहे थे कि सीएम पंक को फायर करो, ये वो फलाना ढिमकाना। तो क्या पता भाई एक फ्यूचर फ्यूड हो Wade Barrett versus CM Punk. मुझे तो खैर इनका किंग बैरेट वाला गेमिक काफ़ी पसंद आया था, बैड न्यूज़ बैरेट वाला पसंद आया था, तो मेरे हिसाब से टैलेंट भी है, कैरिज्मा भी है, मुझे पसंद आते हैं, बाकी सबका नहीं पता। अभी के हिसाब से Wade Barrett अपने इन रिंग रिटर्न के ऊपर ये कुछ कमेंट करते हैं। मुझे लगता है आज ना कल इनकी वापसी तो होगी भाई, because W W इनको रेगुलरली कमेंट्री पर रखती है, तो हो सकता है आगे जाके कुछ इनके लिए प्लान्स हो, कुछ होप्स हो डब्ल्यू डब्ल्यू के पास, शायद इसीलिए इनको हमेशा टेलीविजन पर रखती है। अभी के हिसाब से ये कुछ कॉमेंट करते हैं Wade Barrett. आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली अपडेट के बारे में जो कि Grayson Waller and Austin Theory को लेकर। तो भाई जो Grayson Waller हैं एंड ऑस्टिन थ्योरी हैं, इनकी जो टैग टीम है अपनी ए टाउन डाउन अंडर, क्या वो कल फाइनली स्प्लिट होगी? क्या कल आखिरी होने वाला है दिन जब इनकी टीम हमें एक साथ देखने को मिलेगी? बहुत टाइम से डब्ल्यू डब्ल्यू टीज कर रही है इनके ब्रेकअप को एंड लगता है कि ऑस्टिन थ्योरी बेबी फेस बनेंगे। अभी कल इनका मैच होने वाला है, टैग टीम चैंपियनशिप ये डिफेंड करेंगे स्मैकडाउन में डीआईवाई के अगेंस्ट एंड इनसे भी काफी टाइम से ये फ्यूड कर रहे हैं। सिंगल्स मैचेस में भाई हारे भी हैं, ऑस्टिन थ्योरी तो हार भी गए थे। अभी के हिसाब से हो सकता है कि कल स्मैकडाउन में टाइटल चेंज हो, एक मेजर ट्विस्ट है because W W इस मैच को Money In the Bank के कार्ड में भी ऐड करने की सोच रही थी, तो अगर इस मैच को ऐड करते तो पॉसिबिलिटी और ज़्यादा बढ़ जाती कि ये Money In the Bank में हारेंगे। हालांकि मैच सेम है, बस अंतर इतना है कि Money In the Bank में ना हो के यहाँ स्मैकडाउन में है। तो क्या यहाँ पे टाइटल हैंड चेंज करते हुए हमें देखने को मिल सकती है? पॉसिबिलिटी तो बिल्कुल है भाई। अभी के हिसाब से जैसे ही टाइटल हैंड चेंज करेगी उसके बाद आपको इनका स्प्लिट देखने को मिल जाएगा। ऑस्टिन थ्योरी इमर्ज होंगे भाई as a baby face and कह सकते हो आप कि उनको एक अच्छा रिएक्शन भी मिलेगा। बाकी Grayson Waller तो भाई लगता है कि बॉर्न हील है, तो इनका तो कंटिन्यू रहेगा ही रहेगा। एंड एक्सपेक्टेशन है भाई कि समर स्लैम में आपस में कंपीट करेंगे, Money In the Bank के कार्ड में ये होने नहीं वाले हैं, तो ब्रेकअप कब होगा? कल स्मैकडाउन पॉसिबली चांसेस है, मैं ऐसा एग्जैक्ट कंफर्म नहीं कर सकता, कोई किसी न्यूज सोर्स की तरफ से अपडेट नहीं है, लेकिन बस अगर आप डब्ल्यू डब्ल्यू को देख रहे होगे, पिछले कुछ टाइम से रेगुलरली फॉलो कर रहे होगे, इनको फॉलो कर रहे होगे, तो आपको आइडिया होगा कि ये चीज़ हमें रेगुलरली टीज होते हुए देखने को मिल रही है। इनफैक्ट ये तो बहुत महीने पहले से टीज हो रही है। आपको याद होगा एलिमिनेशन चेंबर जहाँ पे Grayson Waller अफेक्ट पे आए थे कोडी रोड्स सेथ रॉलिंस, तो वहाँ पे Grayson Waller ने बिल्कुल छोड़ दिया था कि हाँ भाई तुम ऑस्टिन थ्योरी को मारो। तो ये बहुत टाइम से चीज़ चलते आ रही है। अब फाइनली इनका स्मैकडाउन में कल हो सकता है ब्रेकअप, कल इनकी टैग टीम स्प्लिट हो सकती है। बाकी तो let's see भाई, वक्त बताएगा। अभी के हिसाब से ये कुछ चांसेस हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि Money In The Bank को लेके, Money In the Bank के मेन इवेंट को लेके, Money In the Bank की एंडिंग को लेके। Money In the Bank के मेन इवेंट को लेके मैंने आपके साथ न्यूज़ साझा करी पिछले वीडियो में, जहां मैंने आपको बताया कि हो सकता है कि Seth Rollins versus Damian Priest, इनका जो मैच है वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप वाला, ये मैच मेन इवेंट कर सकता है Money In the Bank को। मेल्टजर ने ये बात बताई है एक्चुअली में।
अब अगर मानते हैं ये रिपोर्ट सही है, हालांकि मेल्टजर पे बिलीव करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन ये चीज़ सेंस बनाती है। अगर ये मैच मेन इवेंट है तो Money In The Bank की एंडिंग कैसे हो सकती है, क्या कुछ हो सकता है, बहुत मसाला हो सकता है। मैं ड्रू मैकेंटायर की यहाँ पे बात कर रहा हूँ, बाकी चीज़ों को बाद में अगर डिस्कस करने लायक मुझे लगे तो मैं करूँगा। बाकी चीज़ें क्या है तो एक तो फिन बैलर कॉस्ट कर सकते हैं डैमियन प्रीस्ट को, बाकी ऐसे हो सकता है। अब ऐसे में मैकेंटायर की बात करें तो मैकेंटायर ने प्रॉमिस करके रखा है कि वो Money In The Bank जीत के उसी नाइट कैश इन भी करेंगे एंड वर्ल्ड चैंपियन बनेंगे। अब ये चीज़ लाइकली और ज़्यादा हो गई है जब से पता चला कि ये वाला मैच मेन इवेंट होगा। अब ऐसे में भाई जब से पता चला है कि ये वाला मैच मेन इवेंट होगा तो चांसेस काफी बढ़ गए हैं कि McIntyre Money In The Bank जीत के कैश इन कर देंगे इस मैच में केओस मचाने के लिए। हालांकि बैटिंग ऑड्स कुछ और कहती है, स्काई बेट कहती है कि जे ऊसो जीतेंगे, बेट ऑनलाइन कहती है कि मैकेंटायर जीतेंगे, तो वो भी कॉन्फ्लिक्टिंग है। लेकिन अभी के हिसाब से अगर देखोगे आप मैच प्लेसमेंट को तो देख के लगता है कि मैकेंटायर एक्चुअली में ब्रीफ केस जीत के इस मैच में कैश इन कर सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन आता है कि क्या मैकेंटायर कैश इन करके जीतेंगे, because already match के अंदर काफी ट्विस्ट एंड टर्न से पहले तो लगता नहीं है कि सेथ रॉलिंस जीतने वाले हैं। अगर वो जीत जाते हैं तो जजमेंट डे लीव करनी पड़ेगी प्रीस्ट को। ये भी चांसेस है कि फिन बैलर आके उनको कॉस्ट कर दे Money In The Bank में, because last year कुछ ऐसा ही डैमियन प्रीस्ट ने करा था फिन बैलर के साथ, गलती से करा वो अलग बात है, फिन बैलर जानबूझ के कर सकते हैं because हमने मंडे नाइट रॉ में टीज भी देखा। बाकी अगर मैकेंटायर भी इसी केओस में आके कैश इन कर देते हैं तो क्या मैकेंटायर जीतेंगे? अब अगर मैकेंटायर कैश इन करके जीतने की कोशिश कर रहे हैं तो क्या सीएम पंक आ सकते हैं? अब देखो बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन मैं आपको इतना बता सकता हूं कि एंडिंग में केओस तो होगा ही होगा। जब इतने सारे सुपरस्टार्स इन्वॉल्व होते हैं तो केओस तो मचना ही है। एंड मैं आपको बहुत टाइम से बता रहा हूँ इस चीज़ को कि देखोगे तो आप आपस में सारी स्टोरीज इन्वॉल्व लग रही है। जजमेंट डे का अलग ही चल रहा है भाई डैमियन प्रीस्ट के साथ में, सेथ रॉलिंस की अलग ही कोशिश है वर्ल्ड टाइटल जीतने की, वो सीएम पंक से आज ना कल इन्वॉल्व होंगे ही होंगे फ्यूड के लिए। ड्रू मैकेंटायर सीएम पंक के साथ भिड़े हुए हैं, लेकिन उनको वर्ल्ड टाइटल भी जीतनी है। जो वर्ल्ड टाइटल जीतेगा वो गुंथर के अगेंस्ट डिफेंड करेगा। अब बहुत सारे क्वेश्चन है, लेकिन इतना तो श्योर है कि Money In The Bank की एंडिंग CHAOTIC ENDING होगी, केओस वाली एंडिंग होगी, जहां पे मैकेंटायर भी प्रोबेबली इन्वॉल्व हो सकते हैं। फिलहाल गाइज इस वीडियो के लिए बस यही कुछ अपडेट्स थी। I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़ अपडेट्स जानने को मिलते रहे। सबसे पहले सबसे फास्ट फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।